जो भी बच्चे इंग्लिश अपना मजबूत करना चाहते हैं, इंग्लिश में पढ़ना लिखना बोलना चाह सीखना चाहते हैं, तो उन सभी बच्चों के लिए आपका स्वागत है। जो भी बच्चे बिगनर है वो सभी बच्चे, मैं हर एक सेंटेंस का यहाँ पे ट्रांसलेट करूँगा, उसे आप ध्यान से देखिएगा और समझने का प्रयास कीजिएगा कि यहाँ पे किस प्रकार से सेंटेंस का स्ट्रक्चर किया गया है। ठीक है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आज का टॉपिक क्या है, द पिरियल्स ऑफ ग्रीड। इस पूरे का मतलब होता है लालच के खतरे। ठीक है, पिरियल्स मीन्स होता है खतरे, ऑफ ग्रीड मतलब लालच के, ग्रीड मतलब होता है लालच। ठीक है, ऑफ का मतलब होता है का के की। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया, लालच के खतरे, लालच के खतरे। ठीक है, ग्रीड मीन्स क्या होता है, लालच होता है। ठीक है, ऑफ मतलब होता है का या फिर की, अब पीएल मीन्स होता है खतरा या फिर खतरे। ठीक है, यानी इसका मतलब क्या हो गया, लालच के खतरे। अब इसको हम क्या करेंगे, वर्ड टू वर्ड करके क्या करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे और आपको समझाते चलेंगे। ठीक है, वंस एक बार, एक बार, ठीक है, देयर वाज ए मैन, एक आदमी था, वाज मतलब होता था, ए मैन मतलब एक आदमी, एक आदमी था। ठीक है, नेम, उसका नाम क्या था, विक्रम, उसका नाम क्या था, विक्रम। हु, जो, वाज वेरी वेल्दी, हु मतलब होता है जो, वाज मतलब क्या था, वेरी वेल्दी मतलब बहुत धनी, जो क्या था, बहुत धनी था, जो बहुत धनी था। ठीक है, बट ही, सॉरी, बट मतलब क्या था, लेकिन, ऑलवेज वांट मोर, हमेशा, वांट मीन्स क्या होता है, चाहना, वांटेड मतलब चाहता था, मोर मतलब अधिक से अधिक। ठीक है, यानी उसके पास जितना था उससे भी वो ज़्यादा और चाहता था, और अधिक, और अधिक चाहता था। ठीक है, वांट मीन्स क्या होना, चाहता था हो गया यहाँ पे, यहाँ पे मोर का हो गया और अधिक या फिर अधिक से अधिक वो चाहता था। ठीक है, वन डे एक दिन, एक दिन, ही हेयर्ड उन्होंने सुना, अबाउट ए मैजिकल पॉट यानी एक जादुई बर्तन के बारे में या फिर घड़े के बारे में उन्होंने सुना। ठीक है, उन्होंने सुना। हेयर मतलब होता है सुनना, यहाँ पे हेयर्ड लिखा है इसलिए क्या आ जाएगा सुना, ये सेकेंड टेंस में होगा, ठीक है, यानी ये वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, ठीक है। उन्होंने सुना, अबाउट मतलब होता है के बारे में या फिर लगभग के लिए हम लोग क्या करते हैं अबाउट का यूज करते हैं, या फिर के बारे के लिए भी अबाउट का यूज किया जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, मैजिकल पोर्ट के बारे में सुना ना, ठीक है, इसलिए यहाँ पे अबाउट का मतलब क्या होगा, के बारे में, के बारे में। जादुई बर्तन या फिर घड़ा, पोर्ट मतलब बर्तन भी होता है घड़ा भी होता है, ठीक है। दैट कुड प्रोवाइड, जो क्या कुड प्रोवाइड मतलब क्या दे सकती है, दे सकती थी, यहाँ पे कैन का सेकेंड फॉर्म है, ठीक है, कुड, इसलिए यहाँ पे सकती थी। अगर यहाँ पे कैन रहता तो क्या सकती है, ठीक है, जो दे सकती थी। इंडलैंड इंडलेस वेल्थ, इंडलेस वेल्थ का मतलब होता है असीमित धन, इंडलेस का मतलब होता है असीमित, असीमित वेल्थ मतलब हो गया धन, जो क्या करती इन असीमित धन दे सकती थी, ठीक है। Vikram set out, set out का मतलब होता है बाहर निकलना, यहाँ पे सेट आउट मतलब बाहर निकला। विक्रम बाहर निकला टू फाइंड इट, इसे ढूंढने के लिए, ठीक है। विक्रम क्या किया, उस घड़े को ढूंढने के लिए बाहर निकला। ड्रिवन बाय ग्रीड, लालच में आकर, लालच में आकर, ठीक है। आफ्टर ए लॉन्ग सर्च यानी बहुत तलाश करने के बाद, ठीक है। लॉन्ग सर्च मतलब होता है बहुत तलाश करने के, आफ्टर यहाँ लगा इसलिए क्या हो जाएगा बाद, ठीक है, यानी काफ़ी तलाश करने के बाद या फिर बहुत तलाश के बाद, ठीक है, बहुत तलाश के बाद ही डिस्कवर, उन्होंने खोज निकाला। डिस्कवर मतलब होता है खोजना, ढूंढना, ठीक है। वह क्या किया, खोज के निकाल लिया, वह खोज निकाला। द पोर्ट यानी बर्तन को या फिर घड़े को, ठीक है। बट लेकिन कुड नॉट रेसिस्ट, लेकिन कुड नॉट नहीं सका, नहीं सका रेसिस्ट द टेम्परे नहीं सका क्या, रेसिस्ट द टेम्पेशन। रेसिस्ट मतलब होता है रोक लगाना या फिर विरोध करना, ठीक है। टेम्पेशन मतलब होता है लालच या फिर प्रलोभन, प्रलोभन, प्रलोभन पे क्या, प्रलोभन का विरोध नहीं कर पाया या फिर प्रलोभन पे रोक नहीं लगा पाया, ठीक है। टू कीप यूजिंग यानी उसका प्रयोग करते हुए, ठीक है, इट मतलब इसे, ठीक है, इसका जो घड़ा था यानी जो बर्तन था उसका प्रयोग करते हुए वह मतलब इतना लालच में आ गया था, प्रलोभन में आ गया कि उसका यूज करता ही गया, ठीक है। इसके बाद देखिए क्या हुआ, फ्रॉम मोर एंड मोर यानी अधिक से अधिक, मोर का मतलब होता है, मोर एंड मोर मतलब होता है अधिक से अधिक, अधिक से अधिक, ठीक है, उसका उपयोग अधिक से अधिक करता गया, ठीक है। रिच मतलब धनी होने के लिए, ठीक है, यानी धनी होने के लिए क्या उसका उपयोग अधिक से अधिक करता रहा। अब देखिए इसका परिणाम क्या होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे इवेंचुअली मतलब आखिरकार, आखिरकार the pot became so heavy यानी घड़ा या फिर बर्तन, बिकेम मतलब हो गया, बिकम मतलब होता होना, यहाँ पे बिकम का यहाँ पे क्या सेकेंड फॉर्म है बिकेम लिखा हुआ है, ठीक है, ए यहाँ पे लगा है, अगर ओ रहता तो क्या था होना, यहाँ पे बिकेम है यानी हो गया, सो हैवी यानी बहुत भारी, बहुत भारी, ठीक है, बहुत भारी हो गया, विथ द गोल्ड यानी गो यानी सोने से, सोने से क्या हुआ, बहुत भारी हो गया घड़ा, ठीक है। That he could not carry, अब जिसके वजह से क्या था वह नहीं उस मतलब उसे ढो नहीं पा रहा, कैरी मतलब होता है ढोना, ठीक है, या फिर ले जाना, जिससे वो क्या नहीं सका, ठीक है, जिससे मैंने बहुत घड़ा जो क्या वो बहुत भारी हो जाने की वजह से क्या उसे नहीं ले जा सका, ठीक है। In his gold sorry in his greed, लालच में आकर या फिर लालच में, वह लालच में या फिर अपनी लालच में, इन हिज ग्रीड इसका मतलब हो गया अपना लालच में, अपना लालच में यानी अपनी लालच में विक्रम हैड लॉस्ट एवरीथिंग यानी खो दिया। लॉस्ट मीन्स क्या होता है खोना, ठीक है, एवरीथिंग मतलब सब कुछ, ठीक है। ही हैड वंस यानी उसके पास जो भी था वह सारा कुछ क्या किया, खो दिया। आगे देखें तो क्या होता है, ही लर्न वह सीखा या फिर उन्होंने सीखा, कि दैट का मतलब होता है कि ग्रीड लीड टू रन, यानी लालच, टू रन, रन मतलब होता है बर्बाद, ठीक है। लालच जो वो क्या करती है, बर्बाद करती है, यानी लालच से बर्बाद या फिर बर्बादी होती है, ठीक है। इससे यही सीखा। आगे देखते हैं, और दैट ट्रू जो सच्ची धन है, सच्ची दौलत या फिर धन, कम से मतलब आती है, फ्रॉम मतलब से, कंटेंटमेंट मतलब होता है संतोष, और एप्रोसेटिंग मतलब एप्रो एप्रोरेसिंग, एप्रिसिएटिंग मतलब होता है सराहना, सराहना से, ठीक है। जो क्या आता है, संतोष और सराहना से अच्छी मतलब सच्ची दौलत आती है। वाट वंस ऑलरेडी हैड जो है, ठीक है। वंस मतलब वाट वंस मतलब जो कुछ भी, ऑलरेडी हैज मतलब क्या तुम्हारे पास है या फिर पहले से ही है, पहले से ही तुम्हारे पास है, ठीक है। द स्टोरी टीच यानी यह कहानी सिखाती है, सिखाती है अस मतलब हमें, दैट एक्सेसिस ग्रीड जो, ठीक है, ज़्यादा लालची होता है, ज़्यादा एक्सेसिस ग्रीड, एक्सेसिव ग्रीड मतलब होता है बहुत ज़्यादा लालची। देखिए यहाँ पे ये कहानी हमें सिखाती है कि बहुत ज़्यादा लालच क्या कहते हैं, कैन लीड टू लॉस, मतलब ज़्यादा लालच से क्या नुकसान हो सकता है, और अनहैप्पीनेस मतलब अखुशियाँ भी मतलब खुशी भी नहीं आ सकती है, ठीक है। इस कहानी में यहीं तक, फिर मिलते हैं अगले कहानी में, यहाँ तक के लिए जय हिंद।